हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज मैं इस वीडियो में लेकर आया हूं एक्सरसाइज का क्वेश्चन जो है Class 12 Chemistry का सेकेंड चैप्टर का। तो लेट ना करते हुए चलो क्वेश्चन को सॉल्व करना सिखाते हैं। पहले एक बार क्वेश्चंस को आप रीड कर लो, देखो क्या गिवन है और क्या कैलकुलेट करना है। उसके बाद मैं क्वेश्चन की सॉल्यूशन बताता हूं आप लोगों को। अगर आप लोग क्वेश्चन को रीड किए होंगे तो बोला गया है how many M L of. अब how many M L का मतलब क्या है कि आपसे पूछा गया है वॉल्यूम। किसकी वॉल्यूम पूछा गया है? तो पूछा गया है volume of, volume of H C L solution. बच्चों आपसे पूछा गया है क्वेश्चन में कि how many M L of 0.1 capital M का मतलब मोलारिटी से है, मतलब एक सॉल्यूशन बनाया गया है जिसकी मोलारिटी, जिसकी मोलारिटी कितना दे रखा है, मोलारिटी की वैल्यू दिया हुआ है 0.1 मोल पर लीटर। ठीक है बच्चों, और इसी सॉल्यूशन की, इस, इस सॉल्यूशन की वॉल्यूम आपसे पूछा गया है कि कितने वॉल्यूम ऑफ HCl react कर रहा है 1 gram mixtures of sodium carbonate and bicarbonate. ठीक है, तो देखो कैसे निकालोगे। देखो मोलारिटी तो क्वेश्चन में दे रखा था, और अगर आपको पता है मोलारिटी का फॉर्मूला क्या होता है तो मैं अभी लिख के दिखा देता हूँ कि मोलारिटी is equal to निकालते कैसे मोलारिटी को, तो number of mole of solute divided by volume of solution in litre. Molarity निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, number of mole of solute divided by volume of solution in litre. अब देखो यहाँ पे अगर फॉर्मूला हम लिख के दिखाएं तो number of mole of solute, number of mole of solute divided by क्या होता है, volume of solution, volume of solution है ना, लीटर में। अगर कोई स्टूडेंट मिलीलीटर में पुट करना चाहता है वैल्यू को तो उसके लिए फॉर्मूला ये बन जाता है। मोलारिटी का formula number of mole of solute divided by volume of solution into thousand. क्यों? क्योंकि हमें एम एल में लाना है सर, तो ये फॉर्मूला यूज करेंगे हम लोग। क्लियर? अब देखो मोलारिटी क्वेश्चन में गिवन है, मोलारिटी क्वेश्चन में गिवन है बच्चों, तो नंबर ऑफ मोलारिटी निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, number of mole of solute चाहिए। और number of mole of solute किसकी, HCl की, क्योंकि HCl solution का मोलारिटी हम यहाँ पे पुट कर रहे हैं, तो HCl का ही मोल चाहिए।
और, और क्या चाहिए, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन चाहिए। तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन तो हमसे क्वेश्चन में पूछा ही है, क्वेश्चन में क्या पूछा है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन निकाले, तो ये तो निकालने ही बोल, बोला गया है क्वेश्चन में हमें, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन क्वेश्चन में निकालने बोला गया। अब किसी तरह से number of mole of solute पता चल जाए तो मेरा काम आसान है सर, वैल्यू पुट कर देंगे। देखो मैं आपको सिर्फ समझा रहा हूं अभी कि अगर इस मोलारिटी की वैल्यू दे रखा था, वॉल्यूम ऑफ HCl solution हमसे पूछा गया है, तो हमें और ये पूछा गया, इस वैल्यू दिया हुआ हम पुट कर लिए, और हमें किसकी वैल्यू और पता होना चाहिए ताकि हम वॉल्यूम निकाल सके। तो बाबू आप लोग खुद बोलोगे ठीक है, देखो ये वैल्यू निकालना है, ये वैल्यू दे रखा था और ये वैल्यू और मिल जाए तो मेरा काम आसान हो जाए, तब ना वॉल्यूम निकाल पाएंगे। तो अगर हमें किसी तरह से पता चल जाए क्या number of mole of solute HCl का, number of mole of solute HCl का, तो हम बता सकते हैं वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन HCl का कितना होगा। अगर कहीं से पता चल जाए number of mole of solute तो हम बता सकते हैं कि वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन कितना होगा। अब एक बात बताओ, नंबर ऑफ मोल हम किसका चाहिए, HCl का। तो हमने तो पढ़ के रखा है कि मोल कैसे निकालते हैं, given mass by molar mass. तो क्या HCl का मोल दे रहा, H, HCl का मास कहीं क्वेश्चन में दिया हुआ है? देखो यहाँ पे मास दे रखा वन ग्राम, तो वो भी वन ग्राम किसका मास दे रखा है, mixtures of sodium carbonate and sodium bicarbonate. Babu HCl का मास नहीं दिया हुआ है, है कि नहीं? अगर मास देता तो हम डायरेक्ट क्वेश्चन में मोल चाहिए था हमें, मोल चाहिए था हमें, वॉल्यूम तुरंत ही निकल जाता। तो given mass by molar mass लगाते, HCl का मोल पता करते, इस फॉर्मूला में मोल की वैल्यू पुट करते और वॉल्यूम हमें मिल जाता। लेकिन HCl का मास नहीं दे रखा है, मतलब हम डायरेक्ट क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते हैं। क्लियर? तो फिर क्वेश्चन को हम सॉल्व कैसे करेंगे? तो देखो जिसकी मास दे रखा है, जिसकी मास दे रखा है उसी का हम पहले मोल निकालेंगे, ठीक है। जिसकी मास दे रखा है उसी का पहले हम मोल निकालेंगे। तो देखो क्वेश्चन में किसकी मास दे रखा है बच्चों, आप लोग खुद बोलोगे, आप लोग खुद बोलोगे आप लोग खुद बोलोगे कि वन ग्राम मिक्सचर्स दे रखा है किसका, सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट का। मतलब मास किसका दे रखा है, इन दोनों कंपाउंड को मिलाने के बाद जो मास है वो वन ग्राम है। तो चलो जिसकी मास दे रखा है, अब देखो इन दोनों को मिलाने के बाद वन ग्राम है, तो मैं पहले मान लूं कि mass of sodium carbonate X मान लेता हूं। देखो दोनों को मिलाकर वन ग्राम दे रखा है, दोनों को मिलाकर वन ग्राम दे रखा है। तो अगर हम एक का मास को एक्स मान ले तो मास ऑफ सोडियम बाइकार्बोनेट कितना हो जाएगा जी? दोनों को मिलाने से मास दे रखा है वन ग्राम, तो एक को एक्स मानेंगे तो दूसरा क्या हो जाएगा, वन माइनस एक्स हो जाएंगे। क्या हो जाएगा, वन माइनस एक्स। ठीक है, तो यहाँ पे देखो वन माइनस एक्स हो जाएगा। तो हमने क्या बोला था, जो जिसकी मास दे रखा है उसी का मास को, उसी का मास को, तो अगर हम सोडियम कार्बोनेट का मास को एक्स मान लिए तो मास ऑफ सोडियम बाइकार्बोनेट कितना हो जाएगा, वन माइनस एक्स हो जाएंगे। ठीक है, अब देखो इन्हीं का हमको मोल निकाल लेना है पहले। तो क्या करेंगे, जब भी मोल निकालना है बच्चों तो हमें मोलर मास की रिक्वायरमेंट होगा। तो molar mass of sodium carbonate कितना होगा, तो सोडियम का मा सोडियम का मोलर, सोडियम कार्बोनेट का मोलर मास कैसे निकालते हैं, तो जितने भी आइटम्स हैं सभी का मास को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। जितने भी एटम्स दिखता है सोडियम कार्बोनेट में सारे एटम्स की एटॉमिक मास को ऐड कर लो, आपको क्या मिल जाएंगे, मोलर मास मिल जाएंगे। तो देखो सोडियम का 23 होता है, तो 23 इंटू क्या कर लोगे, टू। क्यों क्यों कर रहे हैं हम लोग टू से मल्टीप्लाई, क्योंकि दो सोडियम की बात कर रहे हैं। कार्बन कितना है, एक है, एक का कार्बन का कितना मास होता है, 12, और ऑक्सीजन कितना है, 16 इंटू थ्री कर लेंगे तो ये 46, सभी को जोड़ जार लो सर 106 आ जाएंगे ग्राम पर मोल। ठीक है, उसी तरह से निकालेंगे किसका, molar mass, molar mass of sodium bicarbonate. तो देखो सोडियम का क्या होता है, 23 प्लस हाइड्रोजन का 1, कार्बन का 12 और ऑक्सीजन का एक, ऑक्सीजन का 16 इंटू थ्री, इसको भी ऐड करो तो टोटल क्या आ जाएगा, 84 ग्राम पर मोल। ठीक है, अब बाबू आप लोग जानते हो नंबर ऑफ मोल निकालना है। नंबर ऑफ मोल किसका, सोडियम कार्बोनेट का। तो बोलो नंबर ऑफ मोल कैसे निकालते बच्चों, given mass by molar mass. कैसे निकालते हो, given mass by molar mass. तो गिवन मास क्या है यहाँ पे, सोडियम कार्बोनेट का मास को क्या मान के चले थे हम, बताओ बताओ जल्दी बताओ। देखो यहाँ पे सोडियम कार्बोनेट, कार्बोनेट का मास क्या है, एक्स, और मोलर मास से डिवाइड करो, मोलर मास से डिवाइड करो तो molar mass of sodium carbonate कितना हो गया, 106। क्लियर। उसी तरह से आपको क्या निकालना है बच्चों, नंबर ऑफ मोल निकालना है किसकी, नंबर ऑफ मोल किसकी निकालना है, सोडियम बाई कार्बोनेट की। तो देखो सोडियम बाई कार्बोनेट का मास कितना है, बोलो वन माइनस एक्स, क्या है, वन माइनस एक्स। और देखो सोडियम बाइकार्बोनेट का मोलर मास कितना है बाबू, mass given mass divided by molar mass होता है ना, तो मास तो लिख दिया, मोलर मास कितना है 84। क्लियर, डिवाइड कर दो। अब हमने दोनों की मोल निकाल लिया, क्या निकाल लिया बच्चों, दोनों की मोल निकाल लिए। किसका किसका मोल निकालिए, सोडियम कार्बोनेट का और सोडियम बाइकार्बोनेट का। अब क्वेश्चन में देखो बोला गया है, क्वेश्चन में यहाँ पे कि इक्विमोलर अमाउंट है, मतलब सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट इक्विमोलर है, मतलब क्या दोनों की मोल क्या है, सेम है, दोनों की मोल क्या होगा, सेम होंगे। क्लियर। तो देखो according to question, according to question क्या है बाबू, इक्विमोलर है। इक्विमोलर का मतलब क्या हो गया, दोनों की मोल क्या होगा, सेम होगा। दोनों की मोल को हम इक्वल दिखा दे, x divided by 106 is equal to 1 minus x 84। ठीक है, अब देखो बच्चों इस 84 को इधर लेके जाओ, इस 84 को इस साइड मल्टीप्लाई कर दो, तो इस साइड लेके जाओगे तो 84x हो जाएंगे, और इस 106 को इस साइड लेके जाओ तो 106 इंटू वन माइनस एक्स हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करो तो देखो तो क्या आता है बच्चों, करो करो सॉल्व करो फिर बताओ क्या आता है, एक्स की वैल्यू कितना आएगा इसमें, करके बता सकते हो।
एक्स की वैल्यू कितना आएंगे यहाँ पे देखो, नहीं ये भी नहीं सॉल्व कर पाते हो जी, तो 106 मल्टीप्लाई करो ना, तो 106 माइनस 106 एक्स हो जाएंगे। अब यहाँ 84 एक्स रहा। अब बताओ इस वैल्यू को इधर लेके आओगे तो 84 एक्स प्लस क्या हो जाएंगे 106 एक्स, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 106 होगा ना सर, नहीं आ रहा, अंदर जा रहा। देखो इस 84 को इस साइड लेके गए तो 84 एक्स हो गया, इसको लेके जाएंगे तो ये 1 से मल्टीप्लाई होगा 106 हो जाएंगे, और 106 एक्स से मल्टीप्लाई हुआ तो 106 एक्स हो जाएंगे, है ना। अब इस माइनस वाले टर्म्स को, मतलब एक्स वाले टर्म्स को हम एक साइड लेके आ रहे थे, तो इस साइड लाएंगे तो इधर माइनस है तो इधर जाने से क्या होगा प्लस हो जाएंगे, प्लस होंगे तो दोनों को ऐड कर दो तो कितना एक्स की कितना एक्स हो जाएंगे 190 एक्स हो जाएगा बच्चों, कितना हो जाएगा 106। अब यहाँ पे x की वैल्यू कितना हो जाएगा बता दो जल्दी से, x की वैल्यू हम क्या लिखे, x की वैल्यू क्या लिखे यहाँ पे 106 डिवाइडेड बाई 190 लिख सकते हैं, 106 डिवाइडेड डिवाइडेड बाई 190। अब इसको सॉल्व करोगे बच्चों तो सॉल्व करके देख लो कितना आता है, 106 डिवाइडेड 190 को सॉल्व करो तो आएंगे 0.558। कितना आएगा बच्चों 0.558। अब देखो, अब ये x की वैल्यू तो निकल चुका, मतलब x की वैल्यू क्या निकला बाबू, मास ऑफ सोडियम कार्बोनेट, ठीक है। तो हमें मोल निकालना था, क्या निकालना था, दोनों की मोल निकालना था इन दोनों, क्योंकि हमें देखो HCl का मोल निकालना है, HCl का मोल तो डायरेक्टली दिया हुआ नहीं है, तो हमने क्या किया इन दोनों का मोल निकाल लिया, इन लोग इन दोनों के मोल से हम इसकी मोल निकालेंगे, कैसे वो बाद में बताता हूँ, पहले इसकी मोल तो निकाल लो। तो देखो यहाँ पे मोल क्या निकला था, x divided by 106। अब अब मेरे पास x की वैल्यू आ चुका ना बाबू, मेरे पास क्या है x की वैल्यू आ चुका, तो इस x की वैल्यू यहाँ पुट कर दो, 0.558 को हम पुट कर दिए यहाँ पे, x की जगह पे, x की जगह पे क्या हुआ, x की वैल्यू पुट कर दिए 106। अब इसको क्या करो, डिवाइड करो, अब इसको क्या करो, डिवाइड करो। तो हमने क्या किया, डिवाइड करेंगे इसको तो zero point zero zero, zero point zero zero five two six आएंगे। तो ये मोल किसका आ गया बच्चों बता दो, सोडियम कार्बोनेट का मोल निकल चुका मेरे पास। मोल कितना है सोडियम कार्बोनेट का, Zero point zero zero five two six. Clear? अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बोला गया था क्या, इक्विमोलर है। क्या बोला गया था? इक्विमोलर है। तो जब भी कभी इक्विमोलर होगा तो दोनों की मोल क्या है, सेम है। किसकी किसकी? सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट का। देखो सोडियम कार्बोनेट का मोल कितना आ गया, zero point zero zero five two six. उसी तरह से आप इसकी भी मोल निकालोगे, इसकी भी मोल निकालोगे तो कैसे निकालोगे, one minus zero point five five eight divided by eighty four. बाबू इसको डिवाइड माइनस करके डिवाइड करो तो इसकी भी वैल्यू क्या होंगे, इतना ही आएगा। क्यों इतना आएगा? क्योंकि क्वेश्चन में ऑलरेडी बोल के चला है इक्विमोलर, दोनों की मोल क्या होगा, बराबर होंगे। ठीक है, अब हमने क्या किया, जितने भी क्वेश्चन में गिवन डाटा था उससे हमने N two C O three मतलब सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट की मोल हम कैलकुलेट कर चुके हैं। लेकिन फिर से याद करो मैं स्टार्टिंग में क्या बताया था कि HCl की मोलारिटी दे रखा है और HCl की वॉल्यूम पूछा गया है, तो HCl का नंबर ऑफ मोल भी पता होना चाहिए। लेकिन अभी तक हमें HCl की मोल पता नहीं हुआ है। हमें तो किसकी मोल पता चला, सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट की। क्लियर? तो अब इसी की सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट के मोल के हेल्प से, इन दोनों की मोल की वैल्यू के हेल्प से हम लोग क्या निकालेंगे, HCl की मोल निकालेंगे। तो कैसे निकालेंगे, तो पहले एक बार इसको आप लोग लिख लो, उसके बाद मैं बताता हूं कैसे निकालेंगे। लिखो, जल्दी जल्दी लिखो। लिख लिए? लिख लिए तो मिटा देता हूं बाबू। देखो हमें क्या निकालना है, याद रखो HCl का मोल, वो भी इन दोनों के मोल से, मोल के हेल्प से। तो देखो मैं बताता हूं यहाँ पे कैसे निकालना है। देखो अब देखो बाबू, बोला गया है HCl क्या करता है, रिएक्ट करता है किससे, सोडियम कार्बोनेट से। किससे रिएक्ट करता है, सोडियम कार्बोनेट से।
अब देखो मतलब sodium, sodium carbonate react with HCl, क्या करता है बच्चों, रिएक्ट विथ HCl। तो रिएक्ट करके बनाता क्या है, क्या बनाता है सर? देखो यहाँ पे रिएक्शन होता है तो बनता है NaCl प्लस क्या बनता है CO2 प्लस, प्लस बनता है H2O, ठीक है। अब देखो क्या ये रिएक्शन बैलेंस्ड है, पहले एक बार देख लो क्या ये रिएक्शन बैलेंस्ड है। तो देखो इधर सोडियम कितने हैं, टू है, क्या इधर सोडियम कितना दिख रहा है आपको, वन ही दिख रहा, तो बराबर तो नहीं है। तो हमें इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ पे टू लगाएँगे। और जब Na को टू बनाया सर तो Cl भी टू हो गया, तो इधर Cl कितना था, एक, तो इधर भी बैलेंस करो। अब देखो हाइड्रोजन तो टू था तो हाइड्रोजन टू है, बैलेंस्ड है। अब यहाँ पे ये रिएक्शन क्या हुआ, बैलेंस्ड हो चुका, बैलेंस्ड हो चुका। अब देखो यहाँ पे समझना बाबू, यहाँ पे क्या लिखा हुआ, वन, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वन। इसका मतलब one mole of sodium carbonate react with two mole of HCl। बाबू यहाँ पे देखो क्या है, वन लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, टू लिखा हुआ है। तो यहाँ पे लिखेंगे one mole of sodium carbonate, sodium carbonate react with, react with two mole of HCl, two mole of HCl। मतलब एक मोल सोडियम कार्बोनेट का रहेगा तो कितना मोल रहेगा बाबू, टू मोल HCl का रहेंगे। एक है तो दो है, एक है तो दो है, मतलब उसका डबल इधर आना चाहिए। सोडियम कार्बोनेट का जितना भी मोल होगा उसका डबल क्या होगा, HCl का मोल होना चाहिए। समझ में आ रहा? सोडियम कार्बोनेट का एक मोल है तो इधर कितना मोल था HCl का, टू मोल था। मतलब सोडियम कार्बोनेट का एक मोल रिएक्ट करता है टू मोल HCl से, तो इधर जितना भी मोल रहेगा उसका इतना, उस, उसका क्या होगा, इधर डबल होगा, डबल होगा। अब देखो सोडियम कार्बोनेट का आपके पास मोल कितना है, बोलो मोल कितना निकाले हो, तो zero point zero zero five two six mole. तो बाबू जब इसका एक मोल तो उसका दो मोल है, तो इसका जितना मोल रहेगा उसके, उसका क्या होगा, उसके मोल से डबल होंगे। अगर इसका एक मोल तो इसका दो, इसका जितना भी मोल यहाँ पे लिखोगे उसका डबल इधर करना पड़ेगा। तो देखो इसका कितना मोल क्वेश्चन में था बाबू, तो zero point zero zero five two six mole of, mole of sodium carbonate, sodium carbonate.
React with, react with कितना, डबल, वो मतलब जितना है बाबू उसका डबल करोगे तो देखो तो zero point zero zero five two six into two करना होगा जी। ये कितना, किसका मोल आ जाएगा, एच सी एल का। किसका मोल आ जाएगा, एच सी एल का। तो इसको डबल करोगे बाबू तो टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा इसका, टू फाइव, ये हो जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पे इसका तो मोल निकल गया एच सी एल का। किसका मोल निकला, एच सी एल का। किससे रिएक्ट करते समय, किससे रिएक्ट करते समय निकला है ये मोल, तो सोडियम कार्बोनेट के साथ। उसी तरह से अब आपको निकालना है बाबू सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ एच सी एल कितना मोल में रिएक्ट कर रहा हूं। देखो फिर यहाँ पे रिएक्शन किसकी दिखाएंगे, सोडियम कार्बोनेट की। ठीक है, रिएक्ट करके प्रोडक्ट सेम बनाता है सर, प्रोडक्ट में कोई चेंज नहीं होता। अब एक बार देख लो रिएक्शन बैलेंस्ड है कि नहीं, रिएक्शन बैलेंस्ड है कि नहीं, देख लो देख लो। तो देखो यहाँ पे एन ए उधर है, एन ए इधर है, एक सेल उधर दिख रहा है, एक सेल इधर दिख रहा, दो हाइड्रोजन्स उधर है, देखो यहाँ पे दो हाइड्रोजन्स, यहाँ पे दो हाइड्रोजन्स, एक कार्बन एक कार्बन। अब यहाँ पे तीन ऑक्सीजन है तो दो ऑक्सीजन इधर, एक ऑक्सीजन, बैलेंस्ड है सर। तो इसका मतलब क्या होगा कि ये वैल्यू वन तो ये भी वैल्यू वन, मतलब one mole of sodium carbonate, one mole of sodium bicarbonate, sodium bicarbonate react with, react with किसके साथ, react with one mole of, one mole of H C L. मत वन मोल सोडियम बाइकार्बोनेट कितने मोल एच सी एल से रिएक्ट करता है, वन मोल से। जितना इसका मोल होगा उतना ही इसका मोल रिएक्ट से रिएक्ट करेंगे। सोडियम बाइकार्बोनेट का वन मोल तो इसका भी वन मोल है सर, तो जितना मोल इसका होगा उतना ही मोल से रिएक्ट करेगा एच सी एल से भी। तो देखो इसका क्वेश्चन में हम लोग निकाले थे इतना of sodium bicarbonate react with, तो बाबू इसका भी क्या होगा, उतना ही मोल लगेंगे। अब आपसे पूछा जाए कि बताओ सोडियम कार्बोनेट से इतना मोल एच सी एल में एच सी एल रिएक्ट किया था और सोडियम बाइकार्बोनेट से इतना मोल रिएक्ट किया, तो टोटल मोल एच सी एल का कितना हुआ, एच सी एल, एच सी एल कितने टोटल मोल, मोल इस रिएक्ट, इस मिक्सचर से रिएक्ट कर रहा हूं।
तो बाबू टोटल मोल निकालेंगे HCl का, टोटल मोल ऑफ HCl, तो क्या करना पड़ेगा, मिक्सचर से, मिक्सचर से कंबाइन करने का मतलब क्या हो गया कि इससे जितना रिएक्ट किया और जितना इससे रिएक्ट किया दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल मोल HCl का आ जाएंगे। दोनों मोल को ऐड कर दो बाबू, zero point zero one zero five two plus क्या करोगे zero point zero zero five two six. अब इसको ऐड, ऐड करोगे तो क्या होंगे, देखो टू और सिक्स क्या हो जाएगा एट, फाइव और टू क्या हो जाएंगे सेवन, फिर जीरो फाइव क्या हो जाएगा फाइव, और यहाँ वन जीरो ऐसा। ये क्या आया, HCl का मोल आ गए। अब हम स्टार्टिंग में ही क्वेश्चन में बताए थे कि HCl का मोल आ जाएंगे तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, क्लियर। तो HCl का मोल तो आ चुका, क्लियर। अब देखो, अब, अब यहाँ पे क्या करना है बच्चों, मोलारिटी का फॉर्मूला आपको पता है, मोलारिटी का फॉर्मूला पता है बच्चों, क्या होता है, number of mole of solute, और यहाँ कौन सा solute, HCl, divided by volume of solution, divided by volume of solution, लेकिन मिलीलीटर में बाबू, मिलीलीटर में तो ऊपर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो, क्लियर। अब मोलारिटी क्वेश्चन में कितना दे रखा था बच्चा, बताओ बताओ बच्चा पार्टी, जीरो पॉइंट वन मोल, मोल तो निकाल ही चुका हूं ना, कितना निकला देख लो, zero point zero one five seven eight है ना। और वॉल्यूम तो हमें निकालना है बच्चों, वॉल्यूम हमें निकालना है, इंटू थाउजेंड करना है, ठीक है, क्लियर। अब देखो इस वी को इस साइड ले आते हैं क्योंकि ये कैलकुलेट करना है, तो इधर जाने जाएगा तो वी इधर आएंगे और ये वाला टर्म नीचे चला जाएगा ऐसा, इंटू थाउजेंड और जीरो पॉइंट वन। अब बच्चों एक बात बताओ, अगर हम इस पॉइंट को हटाते हैं, अगर पॉइंट को हटाएं यहां से तो बताओ कितने जीरो नीचे जाएगा, नीचे कितने जीरो जाएंगे जी, तो into one two three four five zero जाएंगे, तो फाइव जीरो नीचे दिखा दो, और इस पॉइंट को ऊपर भेजोगे तो वन जीरो है ना। अब क्या करो बाबू, इन चार जीरो से चार जीरो मर गया, बचा क्या, बचा क्या बच्चों, तो v is equal to बचा One five seven eight divided by ten. तो इसको सॉल्व करोगे तो one one five seven point eight M L, ये क्वेश्चन का आंसर है बच्चों। क्लियर? तो सबसे पहले देखो ये मोलारिटी दे रखा था एच सी एल का क्वेश्चन में और वॉल्यूम पूछा एच सी एल का, लेकिन दिक्कत क्या था कि क्वेश्चन में कहीं भी एच सी एल का मास नहीं था, इसलिए हमने क्या किया, मास नहीं है बाबू तो मोल नहीं निकाल सकते हो, ये तो आपको चाहिए होगा ना, यही वैल्यू तो पुट की तब तो क्वेश्चन सॉल्व हुआ, लेकिन एच सी एल का मास दिया ही नहीं था तो मोल निकाल नहीं सकते थे। तो जिसकी मोल दिया है, जिसकी मास दे रखा था, उसका पहले मोल निकाले हम लोग, और फिर रिएक्शन के थ्रू क्या किए, एच सी एल का मोल निकाले। दो कंपाउंड से एच सी एल रिएक्ट कर रहा था, दोनों की मोल को क्या कर दिए, ऐड कर दिए, तो टोटल मोल एच सी एल का निकला। अब उस एच सी एल का मोल को यहाँ पे पुट कर दिए, बाकी तो प्रोसेस सॉल्व करने का। क्लियर? चलो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।